Hello दोस्तों, स्वागत है आपको इस वीडियो में। इस वीडियो में शाहजहां से संबंधित सभी महत्वपूर्ण पॉइंट को देखने वाले हैं, फास्ट रिवीजन करने वाले हैं। पिछले वीडियो में आपने देखा था जहांगीर से संबंधित महत्वपूर्ण सभी पॉइंट को, और उस वीडियो को आप लोगों ने बहुत प्यार दिया, इसके लिए thank you, बहुत बहुत धन्यवाद। चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। देखिए, शाहजहां का कार्यकाल है सोलह सौ सत्ताईस से सोलह सौ सत्तावन ईस्वी। ये कार्यकाल जो है ये सही कार्यकाल नहीं है दोस्तों। देखिए, क्योंकि शाहजहां का मृत्यु सोलह सौ छियासठ ईस्वी में होती है, सोलह सौ छियासठ ईस्वी में। तो फिर ऐसा क्या हुआ कि सोलह सौ सत्तावन तक ये शासन करता है? होता क्या है दोस्तों कि शाहजहां के बीमार होने की जो अफवाह फैली वह सोलह सौ सत्तावन ईस्वी में ही फैली। उसके बाद शाहजहां के पुत्रों में युद्ध छिड़ गया और उत्तराधिकार का युद्ध हुआ। उसमें दारा की हत्या करके औरंगजेब ने गद्दी प्राप्त किया। तो ये सोलह सौ सत्तावन ईस्वी इसलिए यहाँ पर दिया गया है क्योंकि शाहजहां गंभीर रूप से बीमार पड़ गया था, जबकि कैदी के आठ आठवें वर्ष इसका मृत्यु होता है सोलह सौ छियासठ ईस्वी में। औरंगजेब ने शाहजहां को कैद करके आगरा में रखता है और आठ वर्ष तक जो है ये कैदी जीवन व्यतीत करते हुए सोलह सौ छियासठ ईस्वी में इसकी मृत्यु हो जाती है। तो अब समझ गए कि सोलह सौ सत्ताईस से सोलह सौ सत्तावन क्यों है और मृत्यु सोलह सौ छियासठ में होती है, है ना। चलिए दोस्तों, इससे संबंधित सभी महत्वपूर्ण पॉइंट को देखते हैं, वो भी बहुत फास्ट। दोस्तों इस वीडियो को पूरा देखिएगा, क्योंकि इस वीडियो को यदि आप पूरा देख लिए तो शाहजहां से संबंधित किसी भी पॉइंट में आपको कभी भी दिक्कत नहीं होने वाला है। ये फास्ट रिवीजन आपको करवा देगा। चलिए देखिए, जहांगीर के बाद गद्दी पर कौन बैठा? शाहजहां। जहांगीर का उत्तराधिकारी भी पूछ सकता है, तो शाहजहां आप यहाँ पे लगा सकते हैं। शाहजहां की माता का नाम जगत गुसाई था। शाहजहां का जन्म पंद्रह सौ बानवे ईस्वी में, पाँच फरवरी पंद्रह सौ बानवे ईस्वी में हुआ था। शाहजहां को खुर्रम कहा जाता था। शाहजहां को क्या कहा जाता था? खुर्रम कहा जाता था। देखिए, शाहजहां का जन्म लाहौर में हुआ था दोस्तों, ये भी इम्पोर्टेंट है। और सोलह सौ बारह ईस्वी में इसका निकाह हो गया, शादी हो गया, खुर्रम का विवाह हो गया। किससे हो गया? अर्जुमंद बानो बेगम से। अर्जुमंद बानो बेगम को शाहजहां ने मल्लिका ए ज़मानी की उपाधि दिया था दोस्तों। मल्लिका ए ज़मानी की उपाधि किसे दिया था? अर्जुमंद बानो बेगम को। किसने? शाहजहां ने। अब अर्जुमंद बानो बेगम की मृत्यु हो जाती है सोलह सौ इकतीस ईस्वी में। बहुत जल्दी टपक गई, प्रसव पीड़ा के कारण इसकी मृत्यु हो जाती है। ठीक है, चलते हैं अगले पॉइंट की ओर। दोस्तों वीडियो पूरा देखिएगा, काफ़ी इंटरेस्टेड है, आपको पूरा रिवीजन हो जाएगा। देखिए, अगला जो पॉइंट है वह है कि चार फरवरी 1628 ईस्वी को शाहजहां आगरा में अबुल मुजफ्फर शहाबुद्दीन मोहम्मद साहेब किरण एसानी की उपाधि से गद्दी पर बैठता है। ये देखिए, है ना, इतना बड़ा नाम के उपाधि से गद्दी पर बैठता है। कौन सी उपाधि है? अबुल मुजफ्फर शहाबुद्दीन मोहम्मद साहेब किरण सानी। तो किरण सानी पूछा जाता है परीक्षाओं में कि किरण सानी की उपाधि से कौन गद्दी पर बैठा था, तो शाहजहां ने। शाहजहां आसफ खां को वजीर बनाया था, वजीर पद दिया था और महावत खां को खान खाना की उपाधि से नवाजा था। चलिए अगला पॉइंट है नूरजहाँ से संबंधित पॉइंट है दोस्तों। नूरजहाँ को दो लाख रुपये प्रति वर्ष की पेंशन पर लाहौर भेज दिया था, जहाँ पर 1645 ईस्वी में नूरजहाँ की मृत्यु हो जाती है। चलिए नेक्स्ट पॉइंट है दोस्तों, अपनी बेगम मुमताज। नेक्स्ट जो बहुत इंपॉर्टेंट है, यहाँ से लेकर के यहाँ तक एक प्रश्न हमेशा सेट में देखने को मिलता है दोस्तों। यदि आप किसी भी pcs या तो ssc का सेट बनाइएगा तो ये मिलेगा। देखिए, हाँ, अपनी बेगम मुमताज़ महल की याद में शाहजहाँ ने ताजमहल बनवाया था, ताजमहल का निर्माण करवाया था, है ना। उसकी कब्र पर ताजमहल की निर्माण, यानी कि ताजमहल क्या है, ताजमहल क्या है दोस्तों, किसी कब्र पे बनाया गया ताजमहल है, यानी कि किसी का मकबरा है, किसका, मुमताज़ महल का, है ना। तो उस्ताद ईसा ने ताजमहल की रूप में रेखा तैयार की थी। ताजमहल की रूपरेखा यानी इंजीनियर कौन था, उस्ताद ईसा। ताजमहल का निर्माण करने वाला मुख्य स्थापत्य कलाकार था उस्ताद अहमद लाहौरी। ये बहुत बार पूछा जाता है, उस्ताद अहमद लाहौरी कौन था, स्थापत्य कलाकार, और डिजाइन कौन बनाया था, उस्ताद ईसा। मयूर सिंहासन के बारे में बहुत क्वेश्चन आता है। मयूर सिंहासन का निर्माण कौन करवाता है, शाहजहां करवाता है, है ना। इसका मुख्य कलाकार कौन था, बेबादल खां। तो बेबादल खां और उस्ताद ईसा, ये दोनों में आपको काफ़ी कंफ्यूजन हो सकती है, या तो अहमद लाहौरी। तो अहमद लाहौरी ताजमहल का कलाकार है और मयूर सिंहासन का कलाकार कौन है, बेबादल खां, याद रहे। हम्म, बादशाह के सिंहासन के पीछे पितरा दुरा के जड़ायु काम की काम की एक श्रृंखला बनाई गई थी। चलिए नेक्स्ट पॉइंट है दोस्तों, शाहजहां के शासनकाल को स्थापत्य कला का स्वर्ण युग कहा जाता है। ये मोस्ट इम्पोर्टेंट है, बहुत बार दोस्तों पूछा गया है कि किसके शासनकाल को स्थापत्य कला का स्वर्ण काल कहा गया है, तो शाहजहां के शासनकाल को। शाहजहां द्वारा बनाई गई इमारतें, देखिए दिल्ली का लाल किला इम्पोर्टेंट है, दीवाने आम दीवाने खास, है ना। दिल्ली का जामा मस्जिद शाहजहां बनवाया था, आगरा का मोती मस्जिद शाहजहां, ताजमहल शाहजहां, लाहौर का किला शाहजहां, नहीं लाहौर के किला में स्थित है शीश महल, शीश महल का निर्माण ताजमहल ने शाहजहां ने करवाया था।
दोस्तों कभी कभी मिस्टेक हो जाती है। चलिए नोट है, हुमायूं के मकबरा को ताजमहल का पूर्ववर्ती माना जाता है। हुमायूं के मकबरा को ताजमहल का पूर्ववर्ती माना जाता है। चलिए सोलह सौ बत्तीस ईस्वी में क्या हुआ था? अहमदनगर को मुगल साम्राज्य में मिला लिया था। कौन? शाहजहां, सोलह सौ बत्तीस ईस्वी में। सोलह सौ अड़तीस ईस्वी में कौन सी घटना हुई थी? शाहजहां ने अपनी राजधानी आगरा से दिल्ली लाने के लिए यमुना नदी के तट के किनारे शाहजहानाबाद का नींव डाला था। ये देखिए इंपॉर्टेंट है, शाहजहानाबाद, शाहजहानाबाद का नींव किसने डाला? शाहजहां ने। क्यों? अपनी राजधानी परिवर्तित करने के लिए। आगरे के जामा मस्जिद का निर्माण शाहजहां की पुत्री जहां आरा ने करवाई करवाई थी। ये भी बहुत बार क्वेश्चन पूछा गया है कि आगरा के जामा मस्जिद का निर्माण किसने करवाई थी? तो शाहजहां की पुत्री जहां आरा ने करवाई थी। चलिए दोस्तों नेक्स्ट पॉइंट भी भी आई है। शाहजहां के दरबार के प्रमुख चित्रकार भी थे मोहम्मद फ़कीर एवं मीर हासिम। मोहम्मद फ़कीर एवं मीर हासिम दो चित्रकार भी थे। चलिए नेक्स्ट पॉइंट है कि शाहजहां के दरबार में बंसीधर मिश्र एवं हरि नारायणन मिश्र नाम के दो संस्कृत कवि भी रहते थे। हरि नारायणन मिश्र और बंसीधर मिश्र। चलिए शाहजहां ने संगीतज्ञ लाल खां को गुण समुंदर की उपाधि दिया था। गुण समुंदर, लाल खां को कौन सा उपाधि मिला? गुण समुंदर की उपाधि, है ना। एवं संगीतज्ञ जगन्नाथ को हिंदी की कवि भी था। जगन्नाथ हिंदी की कवि था, ये कह रहा है। चलिए <clears throat> next point, next point most important. देखिए शाहजहां के पुत्रों में दारा शिकोह सर्वाधिक विद्यमान था। दारा शिकोह सर्वाधिक विद्यमान था। इसने क्या किया था? भगवत, इसने भगवत गीता, योग वशिष्ठ, उपनिषद एवं रामायण का अनुवाद फारसी भाषा में करवाया था। सरर ए अकबर किसका नाम था पता है? उपनिषद का जो करवाया था फारसी में अनुवाद, उसका नाम था सरर ए अकबर। चलिए अनुवाद करवाया था। दारा शिकोह कादरी सिलसिले के मुल्ला शाह बदख्शी का शिष्य था दारा शिकोह। चलिए नेक्स्ट पॉइंट जो मोस्ट इम्पोर्टेंट है, हाँ यहाँ से प्रश्न आता है दोस्तों, सितंबर सोलह सौ संतावन ईस्वी में शाहजहां के गंभीर रूप से बीमार पड़ने की जो है अफवाह फैल गई। हाँ इसके पुत्रों के बीच उत्तराधिकार का युद्ध प्रारंभ हुआ। उस समय सूजा बंगाल, मुराद गुजरात एवं औरंगजेब दक्कन में था।
औरंगजेब दक्कन में था। पंद्रह अप्रैल सोलह सौ अंठावन ईस्वी को दारा एवं औरंगजेब के बीच धर्मट का युद्ध होता है। ये इंपॉर्टेंट है, बहुत बार पूछा है कि दारा और औरंगजेब के बीच धर्मट का युद्ध कब हुआ है? सोलह सौ अंठावन ईस्वी में। इस युद्ध में दारा की पराजय हो जाती है, दारा हार जाता है, दारा हार जाता है। फिर से सामूगढ़ का युद्ध होता है उनतीस मई सोलह सौ अंठावन ईस्वी को दारा एवं औरंगजेब के बीच। इस युद्ध में भी दारा की मृत्यु हार जाता है दारा। और उत्तराधिकार का अंतिम युद्ध देवराई की घाटी में युद्ध होता है सोलह सौ उनसठ ईस्वी में। यह अंतिम युद्ध है। इसी युद्ध में जो है दारा की अंतिम रूप से हार हो जाती है। पराजित होने के बाद इस्लाम धर्म की अवहेलना करने के अपराध में तीस अगस्त सोलह सौ उनसठ ईस्वी को उसकी हत्या कर दी जाती है। किसको? दारा की हत्या कर दी जाती है। औरंगजेब ने इसको मरवा दिया है ना। चलिए, तो दारा के बारे में कह रहा है कि यह दारा जो है अपना जीवन अलवर राजस्थान के कंकड़वाड़ी किला में बिताया था। ये कह रहा है कंकड़वाड़ी किला का निर्माण कौन करवाया था? जय सिंह द्वितीय ने करवाया था, जो राजस्थान में स्थित है। शाह बुलंद इकबाल के नाम से दारा सिका शिकोह को जाना जाता है। यह मोस्ट इम्पोर्टेंट है। शाह बुलंद इकबाल, शाह बुलंद इकबाल के नाम से दारा शिकोह को जाना जाता है। आठ जून सोलह सौ अंठावन ईस्वी को औरंगजेब ने शाहजहां को बंदी बना लिया। लीजिए, बेटा अपने बाप को बंदी बना लिया है ना, अंठावन ईस्वी को। आगरा के किले में अपने कैदी जीवन के आठवें वर्ष अर्थात बाईस जनवरी सोलह सौ छियासठ ईस्वी को चौहत्तर वर्ष की अवस्था में शाहजहां की मृत्यु हो जाती है। तो दोस्तों, ये था शाहजहां से संबंधित महत्वपूर्ण पॉइंट। आपको कैसा लगा वीडियो, यह आप कमेंट में अपना राय दे सकते हैं। अगले वीडियो का इंतज़ार कर सकते हैं। अगला वीडियो जो है औरंगजेब के बारे में आने वाला है। तो दोस्तों, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।